जय माता दी मित्रों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो मित्रों, आज हम सुनेंगे सेंड़ माता या देवरानी जेठानी की कहानी। तो एक सास बहू थी, तो सास बड़ी बहू से बोली कि बहू तुम दूध दही बेच आया करो। तब बड़ी बहू ने मना कर दी। तब सास ने छोटी बहू से कहा कि तुम दूध दही बेच आया करो। तो छोटी बहू दूध दही बेचने जाने लगी, लेकिन उसको दूध दही बेचना नहीं आता था, तो वह उस दूध दही को सेंड़ माता पर चढ़ा करके आ जाती थी। तब वह सेंड़ माता से बोली कि हे माँ, मुझ पर तो दूध दही बेचना आता नहीं है, लेकिन सास मुझ पर दूध दही बिचवाती है। तब आठ दिन हो गए ऐसे ही माता को, सेंड़ माता को दूध चढ़ाते हुए। तब सास ने कहा कि बहू तुम पैसे नहीं लेकर के आई हो। तब बहू बोली कि हे माँ, उसने आठ दिन का नाम ले दिया है। तब आठ दिन के बाद उसने कहा कि सास मुझसे पैसे मांग रही है। तब बोली कि पंद्रह दिन का नाम ले दिया है। तब पंद्रह दिन बाद सास ने कहा कि बहू तुम पैसे लेकर के नहीं आई हो। तब बहू ने कहा कि सास उसने एक महीने का नाम ले दिया है। तब वह रोज़ाना दूध दही बेचने आती थी और सारा दूध दही सेंड़ माता पर चढ़ा जाया करती थी। अब एक महीने के बाद सास बोली कि बहू तुम पैसे नहीं लेकर के आई हो। तो वह आकर के सेंड़ माता से बोली कि हे सेंड़ माता, मुझ पर दूध दही बेचना नहीं आता था, लेकिन सास ने कहा इसलिए मैं दूध दही बेचने आने लगी। तो मैया मैं तुम पर ही दूध दही चढ़ाया चढ़ा जाया करती थी। अब मैया तुम ही मेरी लाज रखोगी। तब माता बोली कि परमेश्वरी, मैंने तुमसे कब कहा था कि तुम मेरे ऊपर दूध दही चढ़ा जाया करो और मेरे पास कहाँ पैसे रखे हैं। तब वह बहू बोली, हे मैया तुम ही मेरी लाज रखोगी, घर जाऊंगी तो मुझे सास मारेगी, इसलिए मैं तुम्हारे मंदिर में ही बैठी रहती हूँ। तब मैया बोली कि हे तू मेरे आगे पीछे ककरा पथरा पत्ता फूल फैल रहे हैं, उसी में से भर के ले जा। अब जैसे माँ ने कहा था वैसे ही उसने किया, वो भर कर के ले आई और ला कर के कोठी में रख दिया। अब सास बोली कि बहू पैसे ले आई? हाँ माँ ले आई। तो कहाँ हैं? कोठी में रखे हैं। तब बोली सास बोली कि बहू ला वो पैसे ले आ। तब बहू बोली कि तुम ही माँ तुम ही ले आओ। तब सास पैसे लेने के लिए गई तो उसमें तो उसने जैसे ही देखा हीरा पन्ना मोती मूंगा चमक रहे थे। तब सास ने अपनी आंखें मीड़ी। तो अब सास ने दोबारा देखा, देखे तो वैसे ही हीरा पन्नी मो, पन्ना मोती मूंगा चमक रहे थे। तब दौड़ी दौड़ी सास बहू के पास आई और बोली कि बहू तू किसको ठग करके लाई है, इसमें तो हीरा पन्ना मोती मूंगा चमक रहे हैं। तब बहू के जी में जान आ गई और वह बोली कि सास मैं किसी को न ठग के लाई हूँ न कुछ करके लाई हूँ, मैं तो रोज़ाना सेंड़ माता पर दूध दही चढ़ा आया करती थी। आपने मुझसे कहा था दूध दही बेचने के लिए, इसको इससे मुझको बेचना नहीं आता था।
तब बड़ी बहू को होड़ लगी। अब बड़ी बहू कहने लगी, सास मैं भी दूध दही बेचने जाया करूँगी। तब सास बोली, हाँ चली जाया कर। तो बड़ी बहू चंट थी तो वह दूध दही बेच करके आती थी और बर्तन को पात्र को धो करके सेंड़ माता पर चढ़ा आया करती थी। अब आठ दिन हो गए। तब सास बोली कि बहू पैसे लेकर के नहीं आई है। तब उसने कहा, पंद्रह दिन का नाम ले दिया है। जैसे देवरानी ने कहा वैसे ही सारे कार्य करती रही। अब सास बोली पंद्रह दिन बाद कि बहू तू पैसे लेकर के नहीं आई है। तब बोली, महीने भर का नाम ले दिया है। महीने भर बाद सास बोली, बहू तू पैसे लेकर के नहीं आई है। तब वह माता के मंदिर में आ गई। तो वह बोली, हे माँ, जैसे तुमने देवरानी को दिया वैसे ही मुझको देना। तब माता बोली कि कि वह तो भोली वाली थी, सारा दूध दही मुझ पर के मुझ पर ही चढ़ा करके जाती थी। तब मैया बोली, मेरे आगे पीछे ककरा पत्थरा फूल पत्ता फैल रहे हैं, सो तू भर करके ले जा। तो वह तो पहले से ही चंट थी, इसलिए बड़े बड़े थैले और बोरे लेकर के गई थी। वह खूब सारे पत्थर फूल पत्ते कंकड़ आदि भर करके ले आई और ला करके कोठी में रख दिए। तब सास बोली कि बहू पैसे ले आई। हाँ माँ ले आई। तब सास बोली, लेकर के ये आजा। तब बहू बोली कि माँ तुम ही ले आओ। तब वह सास उसके पैसे लेने के लिए गई तो उसमें से उचट उचट के सारे पत्थर और कंकड़ पत्ता सास के सिर को लगे और आँखों में कूड़ा भी घुस गया। तब वह बोली कि हे परमेश्वरी, यह क्या लेकर के आई है। तब वह आई और उसने देखा कि इसमें तो कंकड़ पत्थर उचट उचट करके सास के माथे से लग रही हैं। तब वह बोली कि मैं माँ के से लड़ने जाऊँगी, क्योंकि माँ दुरंगा काम करती है, उसको कुछ और दिया, मुझको कुछ और दिया। तब वह सेंड़ माता से लड़ने गई और जाकर के माता के पास जाकर के बोली कि हे सेंड़ माता, तुम भी दुरंगा काम करती हो, तुमने देवरानी को तो खूब धन दौलत आग दिए और मुझको ये कंकड़ पत्थर दे दिए हैं। तब माता बोली कि वह तो भोली वाली थी, सारा दूध दही मुझ पर ही चढ़ा करके जाती थी और तू तो चंट चालाक थी, रोजाना पैसे अंटी में करती थी अपनी में दूध दही बेच करके और पात्र को धो करके मुझ पर चढ़ा के जाया करती थी। इसलिए जो जैसा भाव रखेगा, जो जैसा देगा लेगा, वैसा ही मैं भी उसी को वैसा ही दूँगी लूँगी। बोला सेंड़ माता की जय। तो मित्रों, मेरी यह कहानी अगर आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब अवश्य करें।